Udaipur हत्याकांड को लेकर केंद्रीय कृषि राज्य मंत्री kailash choudhary ने प्रदेश सरकार पर निशाना साधा है। न्यूज़ 18 से खास बातचीत में kailash choudhary ने कहा कि Udaipur की घटना के पीछे कांग्रेस का हाथ होने की संभावना है। उन्होंने कहा कि अगर गहलोत सरकार पहले ही घटना को रोकने का काम कर लेती तो इस तरीके से किसी मासूम की हत्या ना होती। kailash choudhary से बात की संवाददाता रचना ने।
में जिस तरीके से दिल दहलाने वाली घटना सामने आई है, पूरे मामले पर हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं कृषि राज्य मंत्री kailash choudhary। Kailash जी, राजस्थान में लगातार घटनाएँ एक के बाद एक सामने आ रही हैं और जिस तरीके से Udaipur में नृशंस हत्या कर दी गई एक टेलर की, पूरे मामले को किस तरीके से देख रहे हैं?
ऐसी निर्मय निर्मम घटना जो हुई है निश्चित रूप से दुखद है। और जिस तरह से राजस्थान की सरकार ने इसमें कोताही बरती या जो पहले ऐसी घटनाएँ हुई जिसके अंदर चाहे अलवर की घटना हो चाहे जोधपुर की घटना हो, उसमें ऐसे लोगों को जिन्होंने उस समय दंगा किया था या जिन्होंने ऐसी घटनाएँ की थी उनको खुले सांड की तरह छोड़ दिया और उसका परिणाम आज ये पूरा देख रहे हैं, जिसकी वजह से आज राजस्थान के अंदर इस तरह से आग लगी हुई है। राजस्थान की सरकार पूर्ण रूप से फेल हो चुकी है तुष्टीकरण की नीति के लिए और चंद वोट बैंक के खातिर ये सरकार पता नहीं कहाँ तक जाना चाहती है। क्या राजस्थान की लाशों के ऊपर इस तरह से चलेगा? आज जगह-जगह पर इस तरह से कोई भी घटना करता है या किसी की हत्या करके चला जाता है और हत्या के ऊपर हत्या हो रही है, कोई अंकुश नहीं है। तो मुझे लगता है कि इसमें अशोक जी गहलोत सिर्फ अपनी सरकार बचाने के लिए पूर्ण रूप से मुझे लगता है कि फेल हो चुके हैं।
कृषि राज्य मंत्री kailash choudhary, जिनका कहना है कि जिस तरीके से Udaipur में घटना हुई है, कहीं ना कहीं कांग्रेस का हाथ होने की संभावना तो उन्होंने जताई है और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि अगर गहलोत सरकार पहले ही इस पर अंकुश लगा लेती तो इस तरीके की घटना ना होती। कैमरा पर्सन फिरोज के साथ RachnakiNews 18 दिल्ली।